एक बहुत बड़ा सलाह तुम लोगों को इस वीडियो में आज हम देने वाले हैं। आ, किसको देने वाले हैं? जो लोग इस साल ग्रेजुएट पास करोगे, ऑनर्स जनरल सब स्टूडेंट्स के लिए ये ज़रूर याद रखना है कि आज का जो सिचुएशंस है, जब तुम लोग ग्रेजुएशन पास करने वाले हो आने वाले एक या दो महीनों में, तुम लोगों के लिए सबको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है। ये सच तुम लोग अगर पकड़ लोगे तो बेहतर तरीके से तुम लोग ज़िंदगी जी पाओगे। आ, क्या करना है, मेरी सलाह ये है कि अपना स्किल को डेवलप करना है और स्किल को डेवलप करने के बाद उसको पकड़ के आगे बढ़ जाना है। ग्रेजुएशन के बाद बहुत सारे लोग पढ़ाई नहीं करोगे, किसी का घर का हालत ख़राब हो सकता है, किसी की किसी को नौकरी ज़रूरत है और किसी को हायर स्टडीज़ नहीं करना है। तो इन सब स्टूडेंट्स को मेरी ओर से यही बोलना है कि आप पढ़ाई मत, उस लेवल में हायर स्टडीज़ में मत जाओ, आ, अपना स्किल को डेवलप करो। स्किल कहाँ कहाँ से डेवलप कर सकते हो, देखो तुम लोग ये देखते रहना है कि जैसे आ, बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आते हैं तो उसमें ऐसा नहीं है कि सब गवर्नमेंट जॉब्स के न्यूज़ होते हैं, बहुत सारे ट्रेनिंग्स के भी खबर आते रहते हैं। जैसे मान लो कि डिप्लोमा कोर्स, जितने भी डिप्लोमा कोर्स होते हैं, जैसे हालांकि तुम लोग आर्ट्स में हो सकते हो, साइंस में हो सकते हो, बहुत सारे सब्जेक्ट में हो सकते हो, सेक्शंस में होता है हो सकते हो, या कॉमर्स में हो सकते हो। तो ये ये देखना है कि डिप्लोमा कोर्स की तरफ ध्यान देना है, जहाँ पर है ना आने वाले दिनों में जिस तरीके से हमारे देश का डेवलपमेंट हो रहा है और इकोनॉमी जिस तरीके से चेंज हो रहा है, उसमें उसमें ये डिप्लोमा कोर्स बहुत ही इम्पोर्टेंट होने जा रहा है। छः महीने का, एक साल का, डेढ़ साल का, दो साल का, ऐसा ऐसा है बहुत सारे कोर्स, जैसे कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स हो गया, जैसे बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट भी आ, सिखाते हैं, जैसे जॉर्ज टेलीग्राफ इंस्टीट्यूट, और प्राइम मिनिस्टर्स की आ, जो बहुत सारे स्कीम होते हैं प्राइम मिनिस्टर के नाम से, और हमारे हमारे राज्य के भी गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल की भी बहुत सारे स्कीम्स हैं जहाँ पर ट्रेनिंग दिया जाता है, उसकी तरफ ध्यान देना है। इसमें क्या होगा कि तुम लोगों को ना आ, अपना जीवन जीने के लिए आ, कुछ ना कुछ मिल जाएगा, तो इसकी तरफ ध्यान देना है। गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ ध्यान मत दो, किंतु क्योंकि गवर्नमेंट जॉब सबको नहीं मिलने वाला है। जैसे मेरा मानना ये है कि तुम लोग ये कोशिश कर सकते हो कि मैंने बहुत सारे जगह में देखा है कि जो छोटे मोटे मेडिकल सेक्शंस का कोर्स होते हैं वो तुम लोग कर सकते हो। वो ट्वेल्व प्लस टू पास होने से ही होता है, नो एज बार रहता है। बहुत सारे मेडिकल कोर्स रहते हैं, छः महीने का, वन वन ईयर का। तो इसमें भी तुम लोग इंटरेस्ट दिखा सकते हो। इसमें बहुत अच्छा खासा तुम लोग को, तुम लोगों का कर्म संस्थान हो सकता है। तो इसकी तरफ भी ध्यान देना है और जो भी फैक्ट्री वाला काम होते हैं उसकी तरफ भी ध्यान देना है। मैं इसलिए मैं क्यों इस ये सब बातें बोल रहा हूँ, मेरे बोलने का मतलब यही है कि क्योंकि इतने सारे तादाद में ग्रेजुएट पास हो रहे हो, इतने सारे तादाद में हर सेक्शन हर स्ट्रीम से लोग निकल रहे हैं, तो सबको एक गवर्नमेंट की ओर से भी सबका गवर्नमेंट जॉब व्यवस्था करना बहुत ही कठिन हो जाता है, किसी भी गवर्नमेंट हो। ये ये बात तुम लोगों को भी समझ में आ जाएगा जब तुम लोग थोड़ी छः महीने एक महीने के बाद तुम लोगों को जब वास्तव पता चलेगा। तो आ, सब लोग यही कोशिश करना है कि जीवन को तो जीना है और घर के लोगों के पास तुम लोगों को खड़ा होना है। तो हमेशा याद रखना है कि अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं मिला, मुझे लग रहा है कि नहीं मिला, या मैं, मैं मुझे पढ़ाई करने में अब इंटरेस्ट नहीं रहा, या मेरे घर की हालत ठीक नहीं है, तो आ, अपना जो डिप्लोमा कोर्स वगैरह है, जिस कोर्स को करने के बाद तुमको कर्म संस्थान मिल जाएगा, उसकी तरफ ध्यान देना है। चाहे वो कंप्यूटर रिलेटेड हो, चाहे वो इंजीनियरिंग सेक्शन हो, चाहे वो मेडिकल सेक्शन हो, बहुत सारे आजकल डिप्लोमा कोर्स होते हैं, तो उसकी तरफ ध्यान देना है। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स का एडमिशन भी करवाया है अलग अलग सेक्शंस में। और और एक चीज़ के ऊपर ध्यान देने के लिए मैं बात करूंगा कि अगर आपने आपको इंडिपेंडेंट प्रतिष्ठा करना है, आजकल हमारे इकोनॉमी में बहुत ही इम्पोर्टेंट एक सेक्शन आ, आया है जो है network marketing section. Network marketing section अगर सेल्स में तुम लोग जाना चाहते हो, सेल्स में बहुत अच्छा फ्यूचर्स है, फीमेल्स के लिए है, मेल्स के लिए है। फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा मार्केट है, मेल्स के लिए भी है। आ, तो घर में बैठ के ना बहुत सारे सेल्स का तरीका तुम लोग सीख सकते हो, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं या बहुत सारे लोग हैं, उनके साथ जुड़ सकते हो। तो अच्छी कंपनी के साथ अगर तुम लोग जुड़ जाओगे तो सेल्स में बहुत अच्छा फ्यूचर्स है हमारे देश में, क्योंकि इकोनॉमी जो पूरा इकोनॉमी है हमारे देश के, वो जॉब रिलेटेड इकोनॉमी अभी नहीं रहा। बॉस ये हम लोगों को दिमाग में रखना है, सेल्स से जुड़ा हुआ आ, कोई भी अच्छी कंपनी तुम लोग पकड़ सकते हो, वहाँ सेल्स कैसे होते हैं सीख लो, मार्केटिंग कैसे होते हैं सीख लो और अपना अप, अपना जीवन को आगे बढ़ाओ। तो इसीलिए मेरा सलाह यही है, गवर्नमेंट जॉब के पीछे मत रहो, गवर्नमेंट जॉब सबको नहीं मिलेगा, इस इस वास्तव को स्वीकार कर लो और जीवन में आगे बढ़ते रहो। तो अगर कोई भी कभी कुछ भी हेल्प लगेगा तो तुम लोग, मेरा नंबर तो है ही, हम हेल्प करने के लिए तैयार है। आ, क्योंकि आ, हम हम लोग बहुत सारे टीचर लोग ज़्यादातर जो होते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ खबर रखते हैं, जुड़े हुए रहते हैं, क्योंकि स्टूडेंट लोगों को फ्यूचर के लिए भेजना है, फ्यूचर काम के लिए भेजना है। इसलिए स्पेशली मेरा मैंने मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को इधर उधर और काम के लिए भेजे हैं, वो लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं, उस ट्रेनिंग के बाद बहुत सारे काम भी मिल चुके हैं। तो इसकी तरफ ध्यान देना है और आगे बढ़ना है। आशा करते हैं तुम लोगों को मेरी ये बातें समझ में आए होंगे। तो ज़रूर ग्रेजुएशन के बाद आ, मन ख़राब नहीं करना है और नेगेटिविटी में नहीं जाना है। अपना स्किल रिलेटेड स्किल को डेवलप करो और अपने आप इंडिपेंडेंट हो जाओ, तो वही बेहतर होगा तुम्हारे आने वाले दिन के लिए। तो ख़त्म करते वीडियो, मिलते हैं नए वीडियो में।